पढ़ाई नहीं होती है, एग्ज़ाम में पढ़ाई करने का मन नहीं हो रहा है, है ना, क्या करें कैसे करें, मोटिवेशन नहीं मिलता है, है ना, ऐसा कोई ज़बरदस्त मोटिवेशन हो जाए जिससे पढ़ाई होनी चालू हो जाए, ऐसा अक्सर बच्चों का रहता है। तो मैं आपको एक ज़बरदस्त मोटिवेशन देना है इस वीडियो में, सुनना ढंग से। दुनिया का सबसे ज़बरदस्त मोटिवेशन आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि जब एक पिता अपने बच्चे को कंधे पर लेके चुप करवा रहा है, ठीक है, बच्चा एकदम मासूम है, रो रहा है, इसको कुछ नहीं पता है ज़िंदगी क्या है, कहाँ से पैसा आता है, कहाँ परीक्षा होती है, क्या कुछ भी नहीं। उस वक्त एक पिता अपने सीने पर पत्थर रखकर उस बच्चे को, है ना, पूरा का पूरा लालन पोषण कर रखता है खर्चा, भले वो कितना ही कमाए, है ना, वो भले ही हज़ार रुपये कमाता है तो भी इस पर खर्चा करता है, खुद कम खा लेता है, खुद, है ना, आप देख सकते हैं फटे पुराने कपड़े पहन लेगा, लेकिन अपने बच्चों के लिए एकदम शानदार चीज़ें लाने का प्रयास करेगा। तो उन माता पिता ने जो आज तक अपने लिए किया है, आज तक उन्होंने अपने को संभाल कर रखा, आज वो समय आ गया है कि अपन उनके लिए काम करें। तो जब भी आपका मोटिवेशन जो है, जब भी आपका मोटिवेशन जो है वो डगमगाने लगे, पढ़ाई थोड़ी कम होने लगे, ऐसा लगे पढ़ाई नहीं हो रही है, तो मेरे भाई पढ़ाई क्यों नहीं हो रही, पढ़ाई होती नहीं है, माफ़ करना, करनी पड़ती है। किन के लिए? इनके लिए, है ना, इनके लिए, यानी ये चलो इसके पेरेंट्स हैं, ठीक है, अपने पेरेंट्स को देखना पड़ता है कि यार इनका क्या होगा, है ना। वो कहते हैं ना साहब, कभी भी एग्जाम में फेल होने से डर नहीं लगता है, माता पिता के उदास चेहरों से डर लगता है। तो इस बच्चे का क्या हक नहीं बनता कि ये इनके लिए काम करें, ये बड़ा होकर ऐसा नाम करे, है ना, कि इनके शरीर पर भी तगड़े अच्छे, है ना, प्रीमियम कपड़े आए, इनको भी यहाँ पर हक हो अच्छे लग्जरी लाइफ जीने का, ठीक है। और फोटोज बता रहा हूँ पेरेंट्स का। अब बच्चा बड़ा हो गया, ठीक है, तैयारी करने जा रहा है, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा उसकी तैयारी कर रहा है। आप देखें इस बूढ़े पिता की आंखें क्या कर रही है, आप ढंग से इस वीडियो को देखेंगे, मुझे फोकस मत करो, इसको देखो, तो इसकी आंखें तरस रही है सिर्फ एक ही लाइन सुनने के लिए, कब मेरा बेटा प्रतियोगी परीक्षा में पास हो जाएगा। इसलिए नहीं तरस रही है कि वो पैसे कमा के लाएगा, सिर्फ एक ही आस है इसको कि साहब मेरा बेटा जो है, मेरी बिटिया जो है परीक्षा में पास होगी, उसकी भी नौकरी लगेगी और उसका भी नाम होगा। ऐसे ही इन आंखों को महसूस करें, आप बिना पढ़े रह नहीं पाओगे, बिना काम करे रह नहीं पाओगे, आप सब छोड़ दोगे सिर्फ ऐसे। तो आप इन फोटो में कम से कम ये विचार करें, मेरे पेरेंट्स भी विचार कर रहे होंगे, उनको भी सफलता का मेरा इंतजार है। आप देखिए, और ये जो आपके पीछे मैंने एक फोटो लगाई, ये मैंने उन सेलेक्टेड फोटो किया है, है ना, जो पेरेंट्स ये आशा कर रहे हैं, ये यहाँ पर हाथ जोड़ के भगवान से कह रहे हैं, हे परमात्मा कुछ भी हो जाए, है ना, मेरे बेटे को सद्बुद्धि देना ताकि वो सिलेक्शन लेके आए। जब पेरेंट्स अपने लिए भगवान से मांग रहे हैं तो अपन भगवान से सिर्फ इतना मांग सकते हैं, हे भगवान मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं अच्छे से पढ़ सकूं, मैं अपने चौबीस घंटे का सदुपयोग कर सकूं और मैं सिलेक्शन ले जाके एक दिन अपने माता पिता को कह सकूं कि ये लो सिलेक्शन हो गया है, एक बात सुनना ढंग से, पूरी दुनिया आपके हार का इंतजार कर रही है, लेकिन आपके माता-पिता आपके जीत का इंतजार करें। इस कलयुगी दुनिया में कोई आपका नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपके माता-पिता, या हो सकता है आपको पढ़ाने वाले आपके गुरुजी, आपके टीचर्स, आपका इंस्टीट्यूट, वो आपकी चिंता कर रहा होगा। उसमें भी वो इसलिए कर रहा है कि इसकी रैंक आए तो हम फोटो छापेंगे तो हमारा नाम होगा। लेकिन माता-पिता सिर्फ और सिर्फ इसीलिए आपका सिलेक्शन चाह रहे हैं कि आपकी जिंदगी आसान होगी। जो बच्चे किसी कारणवश डीमोटिवेट हो जाते हैं, जो बच्चे किसी कारणवश पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, इस वीडियो को देख लेना लास्ट तक, है ना, आपको ऑटोमेटेड कुछ मोटिवेशन मिलेगा। और मैं तो कहता हूं दुनिया के सारे मोटिवेशन फेल है। अपने माता-पिता की फोटो रखें अपने पास में और लगातार उनसे कमिटमेंट करते रहें। एक दिन ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि आपको भी गर्व होगा, है ना। कहते हैं ना कि बहुत सुन लिए किस्से दूसरों के, बहुत सुन लिए किस्से दूसरों के, अब वो समय आ गया है कि लोग मेरे किस्से सुनाएंगे। अरे बहुत हो गया कि साहब शर्मा जी का बेटा डॉक्टर बन गया, वर्मा जी का बेटा इंजीनियर बन गया, है ना, माथुर साहब का बेटा आरएस में सेलेक्ट हो गया, है ना, उन जो है आ, कोई भी मोहन जी का बेटा है ना आ, कलेक्टर बन गया, है ना, शर्मा जी का बेटा ये बन गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। कब तक, आखिर कब तक ये लोगों के बेटों की कहानी हम सुनते रहेंगे, आखिर कब तक ये वो उसकी सुनते रहेंगे। अब समय आ गया है कि अगली साल या इस परीक्षा में मेरे सिलेक्शन पर मेरे गांव में ये लोग बोले हैं कि सपोज किसी के पिताजी का नाम सोहन जी था तो सोहन जी के बच्चे का सिलेक्शन हुआ, मेरे पिताजी को सब बोले कि वाह साहब नौकरी लग गई ऐसा। और उसके लिए आपका जो भी समय है, जिस परीक्षा की आप, ये सबके लिए मोटिवेशन है, जितना भी समय है उस समय को प्लान करें, उस समय में कैसे पढ़ाई करनी है, उस समय में कैसे आपको बढ़िया करना है, ये सब जबरदस्त करें। और अंत में एक ही बात कहना चाहूंगा कि जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें अपने पेरेंट्स का ही प्यार नहीं, जो अपने पेरेंट्स के लिए नहीं बना है वो हमारा क्या होगा, दुनिया का क्या होगा। माफ करना, दुनिया में कभी उसकी कोई खास जगह नहीं बनती है जो अपने पेरेंट्स के लिए नहीं जीता है। पेरेंट्स भगवान हैं और भगवान के लिए काम सभी करते हैं, आपको भी करना चाहिए, है ना। और काम करते करते ऐसे अनेकों अनेक वीडियो से, अनेकों अनेक लाइन से आपको मैं मोटिवेट करता रहूंगा। और एक लाइन और लास्ट में बोलता हूं कि है ना, कुछ देर की खामोशी है फिर वही शोर आएगा। जब आपका पढ़ने का मन नहीं करता, आप फ्रस्ट्रेशन पढ़ते जाते हो और आसपास वाले लोग पार्टीज करते हैं, घूमने जाते हैं, कोई है ना दिवाली को फटाके जला रहा है, कोई शादी में जा रहा है, आप पढ़ रहे हो, चुपचाप पढ़ रहे हो, शांति से अपने कमरे में पढ़ रहे हो। उस समय इस लाइन को बोलना, कुछ देर की खामोशी है फिर वही शोर आएगा, ए पड़ोसी तेरा वक्त आया है हमारा दौर आएगा, ये दोस्त तेरा वक्त आया है हमारा दौर आएगा। और उस दौर के लिए उन माता पिता के लिए आपको काम करना है। इस वीडियो को लास्ट तक आपने देखा है ना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करने हैं, और अब ऐसे बहुत से अच्छे अच्छे मोटिवेशनल वीडियो जो आपकी पढ़ाई को तेज कर देंगे, त्वरित कर देंगे, उसके लिए है। तो please do for parents, I salute to all parents कि मेरी इन बातों से यदि आपके बच्चे पढ़ते हैं तो मैं ऐसी बातें करता रहूंगा। और सभी को एक ही बात कहना चाहूं, Do for parents. Okay, thank you, bye, all the best.